बॉलीवुड के खतरनाक सच की जहरीली पिटारी का ढक्कन Sanjay Leela Bhansali ने खोल दिया है। जिस Ranveer Singh से अत्यंत कठोरता से सबसे पहले पूछताछ होनी चाहिए, उसका कोई जिक्र भी नहीं कर रहा। ध्यान से सुनिए इन तथ्यों को। Sanjay Leela Bhansali ने पुलिस को दिए अपने बयान में स्पष्ट रूप से बताया है कि अपनी तीन फिल्मों गोलियों की रासलीला, बाजीराव मस्तानी तथा पद्मावत के लिए वो Sushant Singh Rajput को लेना चाहता था। सुशांत ने इसके लिए हामी भी भर दी थी, लेकिन आदित्य चोपड़ा के साथ अनुबंध में बंधे होने के कारण वो मेरी तीनों फिल्मों में इसलिए काम नहीं कर सका क्योंकि आदित्य चोपड़ा ने उसे उसकी अनुमति नहीं दी। Sanjay Leela Bhansali ने पुलिस को दिए अपने बयान में बताया है कि आदित्य चोपड़ा के अनुबंध के कारण सुशांत को अपनी फिल्मों के लिए साइन नहीं कर पाने के बाद ही उन तीनों फिल्मों के लिए मैंने Ranveer Singh को साइन किया था। Sanjay Leela Bhansali के उपरोक्त बयान में प्रथम दृष्टया कुछ भी विवादास्पद, संदेहास्पद नहीं लगता, लेकिन इसके आगे के Sanjay Leela Bhansali के बयान ने जो रहस्योद्घाटन किया, उसने बॉलीवुड के बहुत खतरनाक सच की जहरीली पिटारी का ढक्कन खोल दिया है। दुर्भाग्य से उस खतरनाक सच की तरफ अभी तक किसी का ध्यान ही नहीं गया। उस खतरनाक सच की कोई चर्चा ही नहीं कर रहा। Sanjay Leela Bhansali के बयान में किया गया वह रहस्योद्घाटन यह था कि Sushant Singh Rajput की तरह Ranveer Singh भी आदित्य चोपड़ा के साथ अनुबंध में बंधा हुआ था, लेकिन आदित्य चोपड़ा ने उसे Sanjay Leela Bhansali की उन तीनों फिल्मों में काम करने की अनुमति दे दी थी। आज आदित्य चोपड़ा से यह सवाल कोई क्यों नहीं पूछ रहा है कि लगातार तीन फिल्मों के लिए सुशांत को अनुमति देने तथा Ranveer Singh को अनुमति नहीं देने का क्या कारण था? उपरोक्त सवाल का जवाब आप इन तथ्यों में पा सकते हैं। ध्यान रहे कि Ranveer Singh का असली नाम रणवीर भावनानी है। उसका परिवार पाकिस्तान के कराची से आकर भारत में बसा है। उसके अनेक रिश्तेदार आज भी कराची में ही रहते हैं और बड़ा व्यवसाय करते हैं। यह भी सर्वज्ञात तथ्य है कि पाकिस्तान के कराची में ही दाऊद इब्राहिम, टाइगर मेमन और छोटा शकील समेत दाऊद के कई गुर्गे भी भारतीय एजेंसियों की नज़रों में धूल झोंकने के लिए फेक नामों से एक व्यवसायी के रूप में कराची में ही रहते हैं और कई तरह के व्यवसाय करते हैं, जिनमें से छोटा शकील कराची में बैठकर मोबाइल से बॉलीवुड का काला धंधा संभालता है। लेकिन इतने तथ्यों से भी शायद आपको तार जोड़ने में कठिनाई हो रही हो, इसलिए अब यह भी जानिए कि सितंबर 2016 में सेना के कैंप पर उरी में हुए पाकिस्तानी आतंकवादियों के आतंकी हमले में 19 भारतीय सैनिकों की शहादत के ठीक एक साल एक साल बाद क्या हुआ। हवाला के जरिए भारत में आतंकी फंडिंग करने के भारतीय खुफिया एजेंसियों के गंभीर आरोपों से घिरे हुए लंदन में रहने वाले पाकिस्तानी बिल्डर व्यवसायी aneel mussarat, जिसे पाकिस्तान में इमरान खान की पार्टी पीटीआई के फाइनेंसर के रूप में पहचाना जाता है, उस aneel mussarat की बेटी की सितंबर 2017 में लंदन में हुई शादी के जश्न में Ranveer Singh झूम झूम कर नागिन डांस कर रहा था।
इस पाकिस्तानी गुर्गे aneel mussarat का कैसा और कितना गुलाम है ranveer singh का परिवार, इसका खुलासा देश की सर्वोच्च खुफिया एजेंसी रॉ के चीफ रहे एन के सूद ने केवल छह महीने पहले किया था। उन्होंने बताया था कि पाकिस्तानी गुर्गे aneel mussarat ने ही ranveer singh की वाइफ deepika padukone को आदेश दिया था कि जेएनयू जाकर सीएए का विरोध कर रहे लफंगों का समर्थन करो। उसके फोन के बाद दीपिका उन लफंगों का समर्थन करने जेएनयू गई थी। aneel mussarat की बेटी की शादी में karan johar मेहमानों का स्वागत कर रहा था तथा हिंदू होने और हिंदू मंदिरों पर शर्मिंदा होने की तख्ती अपने गले में टांगकर सोशल मीडिया में घूमने वाली सोनम कपूर के पिता Anil Kapoor कूले मटकाकर मेहमानों का मनोरंजन कर रहा था। जब यह सब हो रहा था तब पीएम इमरान खान भी वहां मौजूद था। आदित्य चोपड़ा ने sushant singh rajput को लगातार तीन फिल्मों के लिए अनुमति नहीं देकर उन्हीं फिल्मों के लिए भारतीय सैनिकों के पाकिस्तानी हत्यारों के पाकिस्तानी फाइनेंसर की महफिल में खुशी से नाच कूद रहे ranveer singh को वह अनुमति क्यों दी? अगर इस सवाल का जवाब आपको अब भी समझ में नहीं आया है तो मैं कुछ नहीं कर सकता।